हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे ही होंगे। तो आज हम डिस्कस करेंगे साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये ऐसे क्वेश्चंस बता रही हूँ मैं आपको जो कि कंपटीशन जितने भी एग्जाम्स होते हैं उसमें रिपीट होते हैं और जो आ सकते हैं, यानी कि जैसे कि आपको पता है कि पटवारी का जो कि कंपटीशन एग्जाम्स है वो तेईस से चौबीस अक्टूबर को होने वाले हैं ये वाले एग्जाम्स, और प्लस Net UGC के जो एग्जाम्स हैं वो भी होने वाले हैं। बस जो नेट के जो एग्जाम्स हो रहे थे जो 6 अक्टूबर से हो रहे थे वो अब 17 से लेके 25 अक्टूबर तक होंगे 2021, ठीक है। तो और Ssc के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो आइए टाइम ना वेस्ट करते हुए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस हैं। वो फर्स्ट क्वेश्चन है, खाना पकाने की गैस किन दो गैसों में मिश्रण होती है, यानी कि कौन से दो मिश्रण हैं खाना पकाने की गैस में? तो ब्यूटेन और प्रोपेन दो ऐसे क्या है कार्बनिक यौगिक है जो कि इनका मिश्रण क्या होता है किसमें, खाना पकाने की गैस में। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु बम का विकास किसने किया है? तो उस वैज्ञानिक का नाम क्या है, जे रॉबर्ट ओपेनहीमर ने परमाणु बम का क्या किया है, विकास किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो दोस्तों खगोलीय दूरी का मात्रक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य का पृष्ठीय तापमान कितना आंका गया है? तो दोस्तों माइनस छह हजार डिग्री सेल्सियस, यानी कि इमेजिनेशन किया गया है, आंका गया है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ, भारत ने प्रथम परमाणु विस्फोट कब किया था? तो दोस्तों 18 मई 1947 में प्रथम यानी कि पहला परमाणु विस्फोट किया था भारत ने। और परमाणु बम का सिद्धांत क्या है, नाभिकीय सिद्धांत कहा जाता है जिसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये नाभिकीय संलयन पर आधारित है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं जरूर। फिर है एमनियोसेंटेसिस एक तरीका है जो बताता है कि भ्रूण के लिंग को, यानी कि भ्रूण में जो, यानी कि जैसे कि एक्स और वाई, यानी कि जैसे नर व मादा है तो उसको बताता है एक्स है वाई, यानी कि लड़का लड़की जो बोलते हैं ना लिंग होते हैं उसको बताता है। इसके बाद में है जैनिको प्रौद्योगिकी है, तो ये क्या है, ये एक ऐसी प्रौद्योगिकी है जिसमें अनुवांशिक जो रोगों रोग होते हैं ना पूर्व पूर्व की सूचना प्राप्त करना, यानी कि सूचना प्राप्त की जा सकती है किसके द्वारा, जैनिकों के द्वारा। क्वेश्चन ये भी हो सकता है अनुवांशिक जो रोग होते हैं उसकी जांच किस प्रौद्योगिकी द्वारा होती है, तो आप लिखेंगे जैनिकों के द्वारा, है ना। अपोजिट भी हो सकता है, तो आपको क्वेश्चंस भी माइंड में होने चाहिए लर्न बिल्कुल। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो उस एंजाइम का नाम है रेनिन। रेनिन एक ऐसा एंजाइम है जो कि दूध को पचाने का क्या करता है, काम करता है हमारे शरीर में, यानी कि मनुष्य के शरीर में, ठीक है।
जिसमें सबसे ज़्यादा दूध में क्या पाई जाती है? वसा पाई जाती है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेंढक किस वर्ग का प्राणी है? तो दोस्तों मेंढक जो कि है वो एम एम्फीबिया एम्फीबिया क्या है? एक प्रकार का वर्ग है जिसमें क्या होता है कि सभी यानी कि उभयचर यानी कि जल व थल पे रहने वाले जितने भी जो क्या होते हैं प्राणी होते हैं, उस वर्ग को एम्फीबिया वर्ग कहा जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में सबसे मजबूत तत्व कौन सा होता है? तो दोस्तों मजबूत तत्व ये किससे मतलब हमारे मनुष्य शरीर में कहाँ पर होता है? दांतों में पाया जाता है, जिसे क्या कहते हैं? एनामेल। एनामेल जो कि दांतों का सबसे मजबूत तत्व होता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य मनुष्य का रक्तदाब होता है, तो रक्तदाब कितना होता है? 120 से लेके 80 तक, इतना ही मनुष्य का क्या होता है? संचार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो क्या नाम है? नेफ्थेक्विनोन। नेफ्थेक्विनोन कहा जाता है, रासायनिक नाम इसका ये है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएच मान का सूत्र क्या होता है? तो पीएच मान यानी कि पीएच मान किसमें होता है कि जैसे रक्त वगैरह में होता है और नींबू में, लेमन में, इन सब का जो मापा कैसे जाता है इसको, तो इसके द्वारा पीएच बराबर लॉग कोष्टक एक स्लैश एच एच के द्वारा इसको माना जा, मापा जाता है। तो ऐसे चार ऑप्शन दिए होंगे, तो इसका जो राइट है आंसर वो ये है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन, प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे आंशिक निर्जलीकरण से बनाया जाता है? तो जिप्सम लवण, जिप्सम ऐसे लवण होते हैं जिससे प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाया जाता है, है ना। यानी कि जब हमारा लग जाती है तो प्लास्टर जो चढ़ता है ना व्हाइट कलर का, उसमें जिप्सम लवण होता है जिससे वो टाइट हो जाता है बाद में, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क ओ आर कौन सा है? बॉक्साइड, जो कि ओ आर ई का क्या है? प्रमुख अयस्क है ये एक तरीके का। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी जीभ पर लगभग कितनी स्वाद की ग्रंथियां होती है? तो दोस्तों जीभ पर लगभग 9000 क्या होती है? स्वाद की ग्रंथियां होती है, जिससे हमें खट्टा, मीठा, कड़वा, तीखा और अन्य जो भी जो टेस्ट होते हैं उसके बारे में पता लग जाता है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीस हजार हर्टेज से अधिक आवृत्ति वाली ध्वनि कहलाती है। इससे ज़्यादा बीस हजार से ऊपर हर्टेज होती है ना अगर आवाज़, तो वो तरंगे कहलाती है, ठीक है, तरंगे। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय हवा पृथ्वी पर रखी जाती है किसके द्वारा? तो गुरुत्व, गुरुत्व के द्वारा रखी जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के गुरु, गुरुत्व आकर्षण क्षेत्र की तीव्रता कहाँ पर अधिकतम होती है? तो सबसे ज़्यादा तो गुरुत्वाकर्षण की जो तीव्रता होती है वो ध्रुवों पे होती है है ना। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति का मात्रक यूनिट क्या है? शक्ति का जो मात्रक होता है इसको किसके मापा जाता है? तो मापा जाता है, ये भी आ सकता है क्वेश्चन, या यूनिट क्या है? तो वोल्ट है, वोल्ट के द्वारा शक्ति के माप, मात्रक को मापा जाता है एक तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्रोत है। सबसे ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन नहीं है, पर इसमें भी क्या होता है कि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। सूर्य है पारिस्थितिक तंत्र, यानी कि जो हमारी जो प्रकृति है, वनस्पति, पारिस्थितिक तंत्र सूर्य पे डिपेंडेड है हर चीज़, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण ही सूर्य के, के प्रकाश के द्वारा होता है। इसमें अगर आपको चार ऑप्शन दे तो आप समझ जाना यही स्थिति पारिस्थितिक तंत्र यानी कि वनस्पति, पूरा जो जीव जंतु वनस्पति सब कुछ सूर्य पर ही आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा है स्थितित, स्थित, स्थित जो ऊर्जा होती है वो घड़ी की स्प्रिंग में होती है, उसको कहा जाता है स्थित ऊर्जा कहा जाता है उसको, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरीके से ये जो, जो साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे कंपटीशन एग्जाम्स के लिए जो आ सकते हैं और जो कुछ आ भी चुके हैं, जो रिपीट होते हैं, वो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं। इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहती हूँ कि मैंने केमिस्ट्री के क्वेश्चंस और धातु अधातु के क्वेश्चंस भी डिस्कस किए हैं, वीडियो हैं, तो मैं वीडियो के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक दे दूंगी, उसमें भी जाके आप मेरा वो वीडियो देख सकते हैं। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी आपको और क्वेश्चंस पूछने हैं या कुछ टॉपिक पे डिस्कस करना है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.